फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Excellence by A.P.S पर। मैं A.P.S आपका स्वागत करता हूं। आज मैं डिस्कस करने वाला हूं आपको Science PART-9, जो कि आपके 2023 Entrance Exam के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। School of excellence and school of model के लिए काफ़ी ज़्यादा है, ये इम्पोर्टेंट रहने वाला है। अगर आपने इससे पहले के पार्ट नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। ये Science के पार्ट में करवा रहा हूँ जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके Entrance Exam में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, इसलिए मैं आपको ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवा रहा हूँ। तो इन क्वेश्चंस को ज़रूर कीजिएगा जिससे कि आपके अच्छे मार्किंग हो सके और आप जो है ना अच्छा नंबर ला सकें अपने Entrance Exam में। तो ये स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि सारे क्वेश्चंस को लिखते जाइए जो मैं आपको करवा रहा हूँ, और जिससे कि लास्ट टाइम आप अच्छे से रिवाइज़ कर पाएंगे। आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक परमाणु का मूल कण नहीं है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, अल्फा कण। तो ये अल्फा कण जो है ना इलेक्ट्रॉन का मूल कण नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्नलिखित में से कौन सा एक परमाणु के नाभिक में ना रहने वाला मूल कण है? तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन इसका सही आंसर है option A. Next question number third, proton जो धनावेशित कण होते हैं स्थित होते हैं। ये क्वेश्चन आ चुका है आपके exam में 2023 के लिए इंपॉर्टेंट है। So learn now and write now. नाभिक के बाहर, नाभिक के अंदर, रिक्त स्थान में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, नाभिक के अंदर होता है प्रोटॉन। क्वेश्चन नंबर फोर, एक परमाणु का नाभिक घिरा रहता है धनावेशित प्रोटॉन से, ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन से, उदासीन न्यूट्रॉन से, अल्फा कण से। तो इसका सही आंसर है ऋणावेशित इलेक्ट्रॉनों से घिरे रहते हैं। ऑप्शन बी जो है ना इसका सही आंसर है। Next question number five, alpha कण पर होता है। अल्फा कण पर क्या होता है? धनावेश, ऋणावेश, कोई आवेश नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है अल्फा कण पर धनावेश होता है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन 2023 के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है, इस बार भी ज़रूर आएगा। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? J J Thomson, Ernest Rutherford, James Chadwick, Goldstein. तो इसका सही आंसर है जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन जरूर आएगा इस बार exam में, इसको प्रिपेयर जरूर कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, न्यूट्रॉन की खोज किस सन में खोजा गया था? उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ अठारह सौ पंचानवे, अठारह सौ इकहत्तर। तो इसका सही आंसर है 1932 में इसको जो है ना फाउंड किया गया था। क्वेश्चन नंबर एट, परमाणु का नाभिक बना होता है प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन का, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन का, न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉन का, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन का बना होता है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन, एक नाभिक एक परमाणु का लगभग कितने भाग होता है?
एक बटे एक लाख में, एक बटे एक दस हज़ार में, एक बटे एक अठारह सैंतीस में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है एक बटे एक लाखवां भाग होता है। ऑप्शन ए जो है ना सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर टेन, एक हाइड्रोजन परमाणु में कितने प्रोटॉन होते हैं? एक, दो, तीन या एक भी नहीं। तो इसका सही आंसर है एक होता है हाइड्रोजन परमाणु में, ठीक है, प्रोटॉन। क्वेश्चन नंबर इलेवन, एक कार्बन परमाणु में कितने प्रोटॉन होते हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए, पहले एग्जाम्स में भी आ चुका है। एक, दो, पाँच, छः। तो इसका सही आंसर है छः होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक कार्बन परमाणु में कितने न्यूट्रॉन होते हैं? एक, पाँच, छः, चार। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर है छः। ये भी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। So learn now and write now. Question number thirteen, Rutherford model को किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? J J Thomson, Niels Bohr, James Chadwick, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है नील्स बोर के द्वारा प्रस्तुत किया गया था रदरफोर्ड का मॉडल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, न्यूट्रॉन पर आवेश की प्रकृति होती है धनात्मक, ऋणात्मक, कोई आवेश नहीं या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है कोई आवेश नहीं होता न्यूट्रॉन पर। न्यूट्रॉन कैसा होता है? उदासीन होता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई? टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और ये भी, ठीक है। तो J J Thomson, Rutherford, Chadwick, Niels Bohr. तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका option A, J J Thomson इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, यह है कि परमाणु में एक भारी तथा धनावेशित नाभिक होता है बताया गया है रदरफोर्ड द्वारा, जे जे थॉम्सन द्वारा, चैडविक द्वारा, नील्स बोर द्वारा। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए रदरफोर्ड द्वारा इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्लोरीन की परमाणु संख्या है सत्रह, पैंतीस दशमलव पाँच, अठारह या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए सत्रह है इसकी, सही है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह, किसी तत्व की परमाणु संख्या बराबर होती है प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन के बराबर, इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन के बराबर, न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बराबर या इनमें से कोई नहीं। टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर है वो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन के बराबर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या बराबर होती है, किसके बराबर होती है न्यूट्रॉन की संख्या? द्रव्यमान संख्या माइनस परमाणु संख्या, परमाणु संख्या माइनस द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या प्लस परमाणु संख्या, परमाणु संख्या प्लस अल्फा कणों की संख्या। तो इसका सही आंसर है द्रव्यमान संख्या माइनस का परमाणु संख्या, इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, एक परमाणु में इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर होती है प्रोटॉन की संख्या के, न्यूट्रॉन की संख्या के, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की संख्या के, न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन की संख्या के। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए प्रोटॉन की संख्या के। इसका सही आंसर है option A. Question number twenty one, एक दिए गए तत्व की परमाणु संख्या बानवे है तो उसके द्रव्यमान संख्या दो सौ अड़तीस है, उस परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या होगी एक सौ अड़तालीस, एक सौ छियालीस, दो सौ दो, एक सौ चौहत्तर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एक सौ छियालीस होती है, एक सौ छियालीस इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, एक तत्व के परमाणु की परमाणु संख्या समान है लेकिन द्रव्यमान संख्या कैसी है, भिन्न है, क्या कहलाएगा वो? इसका सही आंसर है समस्थानिक। क्या कहलाएगा? समस्थानिक इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, किसी तत्व की परमाणु संख्या बयासी है, द्रव्यमान संख्या दो सौ आठ, उस तत्व की परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी? तो वो होगी वन ट्वेंटी सिक्स। इसका सही आंसर है B option. Next question number twenty four, प्राकृतिक रूप से प्राप्त हाइड्रोजन एक मिश्रण है प्रोटोरियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम का, प्रोटोरियम, ड्यूटेरियम, कैल्शियम का, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम, कैल्शियम का, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम। और यही हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं जो काफ़ी बार पूछे जाते हैं और टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में ज़रूर पूछे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा एक हाइड्रोजन का समस्थानिक है? प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम या उपयुक्त सभी। तो ये तीनों ही इसके जो है ना समस्थानिक हैं। टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, परमाणु में इलेक्ट्रॉन का हटना या जुड़ना किसके बनने का कारण है? आयन, धनायन, ऋणायन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए आयन, आयन के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन का कम होना वृद्धि करता है आयनों में, धनायनों में, ऋणायनों में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ऋणायनों में वृद्धि करता है। इलेक्ट्रॉन जब हटते हैं या कम होते हैं तो ऋणायनों की वृद्धि होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन का बढ़ना बनने में वृद्धि होता है आयनों में, धनायनों में, ऋणायनों में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है धनायनों में वृद्धि करता है, सॉरी जो वृद्धि करता है वो होती है ऋणायनों में वृद्धि होती है। किसमें होती है? और जब इलेक्ट्रॉन कम होते हैं तो वो होती है धनायनों में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, एक एंगस्ट्रॉम बराबर किसके होता है? तो एक एंगस्ट्रॉम जो बराबर होता है वो होता है आपके टेन द पावर माइनस का एट सेंटीमीटर बराबर होता है। टेन द पावर माइनस का एट सेंटीमीटर के इक्वल होता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए। So learn now and write now. Next question number thirty, एक परमाणु का आकार किस इकाई में परिभाषित किया जाता है? सेंटीमीटर में, मिलीमीटर में, एंगस्ट्रॉम में या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर है एंगस्ट्रॉम में प्रदर्शित किया जाता है। ये भी क्वेश्चन आ चुका है आपके exam में। सो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, learn now and write now. एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। तो एक इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान होता है वो होता है आपका nine point one into ten the power minus का ट्वेंटी एट ग्राम होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, इन निम्नलिखित में से किस तत्व का परमाणु सबसे हल्का होता है? तो ये हाइड्रोजन का परमाणु जो है ना सबसे हल्का होता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए। So learn now and write now. Question number thirty three, sodium bicarbonate का सामान्य नाम क्या है? तो सोडियम बाइकार्बोनेट का सामान्य नाम है खाना सोडा। बाई से ध्यान रखो, बाई कहाँ काम करती हैं? किचन में। तो इससे क्या होता है? खाना बनाती हैं। तो खाना सोडा किसका नाम है? सोडियम बाइकार्बोनेट का। ऐसे ही पूछा जाता है सोडियम कार्बोनेट किसका होता है? वो होता है धा-, धोने, कपड़े धोने का soda. Question number thirty four, potassium nitrate का सामान्य प्रचलित नाम क्या है? साधारण नमक, चिली साल्ट पीटर, लाइमस्टोन, खाने का सोडा। तो इसका जो सही आंसर है चिली साल्ट पीटर इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, नीचे दिए गए समीकरण में उत्पाद है C O two H two O is equal में H two C O three. तो इसका सही आंसर है एच टू सी ओ थ्री इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, सबसे कम द्रव्यमान का कण है प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, अल्फा कण या बीटा कण? तो इसका सही आंसर है बीटा कण सबसे कम द्रव्यमान का कण होता है। ये भी इंपॉर्टेंट है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए। So learn now and write now. वैज्ञानिक जिसने परमाणु सिद्धांत प्रतिपादित किया है John Dalton, Rutherford, Niels Bohr, J J Thomson. तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए जॉन डाल्टन इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, हाइड्रोजन परमाणु का द्रव्यमान किसके द्वारा, किसके द्रव्यमान के बराबर होता है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी प्रोटॉन के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, वैज्ञानिक जिसने परमाणु संख्या की खोज की थी H G T Moseley, J J Thomson, Niels Bohr, Rutherford. तो इसका सही आंसर है एच जी टी मोसले ने है ना परमाणु संख्या की खोज की थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, जिस तत्व नाभि, नाभि में न्यूट्रॉन नहीं होते जाना जाता है, क्या जाना जाता है? प्रोटियम के नाम से। किसके नाम से? Protium. Question number forty one, hydrogen के सबसे भारी समस्थानिक का नाम क्या है? तो वो है ट्रिटियम। ट्रिटियम इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान है लेकिन परमाणु भार भिन्न होते हैं क्या कहलाते हैं? इसका आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए आप। आइसोबार, आइसोटोन, आइसोटॉप या फिर आइसोमर। तो इसका जो सही आंसर है वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, इलेक्ट्रॉन की त्रिज्या लगभग होती है, कितनी होती है?
One into ten the power twelve centimetre होती है। कितनी होती है? One into ten the power twelve centimetre. Next question number forty four, एक परमाणु की त्रिज्या किस क्रम की होती है? तो एक परमाणु की जो त्रिज्या होती है वो होती है ten the power minus eight centimetre के इक्वल होती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा तत्व है जिसकी संयोजकता तीन होती है? तो जिसकी संयोजकता तीन होती है वो है आपका क्रोमियम। क्रोमियम की संयोजकता कितनी होती है? तीन होती है, ध्यान रखना है इसको। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, जब कोई उदासीन परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तब बना हुआ आयन कहलाता है। क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा एनाइन। क्या कहलाएगा? एनाइन। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, निम्नलिखित में से कोई एक जिसकी संख्या एक संतुलित समीकरण में दोनों ओर बराबर होनी चाहिए, तो इसका सही आंसर है परमाणुओं की। किसकी संख्या बराबर होती है? परमाणुओं की। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। फिर आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन परमाणु संख्या के बारे में सही नहीं है? तो इसका सही आंसर है डी ऑप्शन, परमाणु संख्या नाभिक में उपस्थित न्यूट्रॉन संख्या के बराबर होती है, ये इसका सही आंसर है। फिर आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, एक ही तत्व के दो समस्थानिक भिन्न होते हैं, किससे भिन्न होते हैं? नाभिक में उपस्थित न्यूट्रॉन की संख्या से भिन्न होते हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए। So learn now and write now. Question number fifty भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोने गोल्ड का प्रतीक होता है, तो सोने गोल्ड का प्रतीक होता है ए यू। ए यू इसका सही आंसर है। आपको बताना है ए एल किसका प्रतीक होता है और ए जी किसका प्रतीक होता है। इसके आंसर जो है ना कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अगर इन ये आंसर आप बताते हो तो मैं मानता हूँ कि आप रेगुलर स्टडी कर रहे हो। ओ टू किसका प्रतीक है, एन टू किसका प्रतीक है, ये इनके नाम बताइएगा आप कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। ऐसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखने के लिए, अ, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं जिससे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके, और दोस्तों भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। फिर मिलेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अभी के लिए जय हिंद फ्रेंड्स, जय हिंद students, thank you for watching.